गहलोत के चक्रव्यूह में फंस गए PM Modi. Gehlot के सवालों का जवाब देना पीएम मोदी को पड़ रहा है भारी। कैसे गहलोत के बिछाए जाल में फंसती जा रही है बीजेपी। राजस्थान में इस बार रिवाज बदलने के मिल रहे हैं संकेत। पीएम मोदी तीन दिन में दो बार राजस्थान पहुँचे थे, दो अक्टूबर को चित्तौड़गढ़ में और फिर पाँच अक्टूबर को जोधपुर में। जोधपुर की सरदार शहर सीट से ही राजस्थान के सीएम Ashok Gehlot चुनाव लड़ते हैं। ऐसे में पीएम मोदी के निशाने पर गहलोत होने थे और पीएम ने गहलोत पर जमकर निशाना भी साधा, लेकिन पीएम मोदी की रणनीति राजस्थान में काम करती नहीं दिखाई दे रही है। उल्टा बीजेपी नेता ही ये दावा कर रहे हैं कि पीएम मोदी की रणनीति राजस्थान में उल्टा असर कर रही है। पीएम पर गहलोत का जादू चलता दिखाई दे रहा है। गहलोत ने जो चक्रव्यूह रचा है, पीएम मोदी खुद तो उसमें फंस ही गए हैं, बीजेपी को भी उन्होंने इसमें फंसा दिया है। पीएम के बयान भी अब कांग्रेस की मदद करते हुए दिखाई दे रहे हैं और हालात अब ये हो गई है कि अगर राजस्थान में इस बार सत्ता बदलने का रिवाज बदला, जिसकी सबसे ज्यादा संभावना भी दिखाई दे रही है, तो पीएम मोदी पर ही सबसे ज्यादा सवाल उठेंगे, क्योंकि इस बार राजस्थान में अशोक गहलोत ने सीधे-सीधे पीएम मोदी को ही घेर लिया है। अशोक गहलोत ने चुनाव गहलोत बना मोदी कर दिया है, यानी राजस्थान में इस बार बीजेपी के साथ पीएम को हराने की तैयारी तो कैसी राजस्थान में अशोक गहलोत की जाल में फंसती दिखाई दे रही है पीएम मोदी। इस पर हम करेंगे विस्तार में चर्चा। नमस्कार, मैं हूँ सुरभि राजपूत। तो शुरू करते हैं गहलोत के चक्रव्यूह में कैसे फंस गए हैं पीएम मोदी। 20 साल से राजस्थान में गहलोत बनाम वसुंधरा ही होता रहा है चुनाव। पहली बार राजस्थान में विपक्ष की ओर से पीएम को बनाया गया है चेहरा। पीएम को चेहरा बनाकर लड़ना बीजेपी को पड़ सकता है भारी। बीजेपी की हार को पीएम मोदी की मानी जाएगी हार। राजस्थान हारे तो फिर दिल्ली की सत्ता भी जाना होगा दूर। राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले अशोक गहलोत पूरी आत्मविश्वास में दिखाई दे रहे हैं। कांग्रेस हाईकमान भी मान रहा है कि राजस्थान में इस बार हर पांच साल बाद सरकार बदलने का रिवाज ही बदल जाएगा। अशोक गहलोत का जादू राजस्थान में चलता हुआ दिखाई दे रहा है और इस जादू का असर पीएम मोदी पर भी दिखाई दे रहा है। इसी के चलते पीएम मोदी ऐसा दांव खेल गए हैं जिसकी उम्मीद कांग्रेस को भी नहीं थी। दरअसल राजस्थान में पिछले 20 साल से चुनाव गहलोत बनाम वसुंधरा होता रहा है। राज्य के नेताओं के बीच मुकाबला होता था, जो हारता था वो जिम्मेदारी लेता था। लेकिन इस बार बीजेपी ने वसुंधरा को सीएम उम्मीदवार नहीं बनाया है, बल्कि पीएम मोदी का चेहरा आगे रखा गया है। यानी चुनाव अब गहलोत बनाम मोदी हो गया है। वैसे बीजेपी ने इससे पहले पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश में चेहरा सामने नहीं रखा था और इन सभी राज्यों में पार्टी को हार भी मिली थी। लेकिन पीएम मोदी ने हार की जिम्मेदारी खुद लेने की जगह राज्य बीजेपी पर डाल दी। लेकिन जिस तरह से गहलोत ने राजस्थान में पीएम मोदी के खिलाफ चक्रव्यूह रच दिया है, उसमें बीजेपी की हार को सीधे सीधे पीएम मोदी की ही हार मानी जाएगी, क्योंकि चुनाव अब बीजेपी और कांग्रेस नहीं बल्कि मोदी सरकार बनाम गहलोत सरकार हो गया है और इसे लेकर पीएम मोदी बैकफुट पर भी दिखाई दे रहे हैं। ये भी कह सकते हैं कि गहलोत सरकार मोदी सरकार पर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है और ये पीएम मोदी के बयान में भी दिखाई दे रहा है।
अब तक दूसरे राज्यों में जब चुनाव होते थे, जहां बीजेपी सीएम उम्मीदवार घोषित नहीं करती थी, तो पीएम मोदी खुद लीड करते हुए अपने नाम पर वोट मांगते थे। लेकिन राजस्थान में मोदी ने कहा कि चेहरा कमल का होगा, यानी अब पीएम मोदी भी गहलोत का सामना करने से डरते दिख रहे हैं। गहलोत ने गारंटी का बिछाया जाल, पीएम पर चल गया सीएम का जादू। गहलोत के सवाल पर बड़ी भूल कर गए पीएम मोदी। गहलोत की योजनाओं को जारी रखने का पीएम ने किया वादा, अब पड़ रहा है बीजेपी पर भारी। गहलोत सरकार की लोकप्रियता से अब पीएम मोदी को भी लग रहा है डर। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी लगातार कहते हैं कि डरो मत, लेकिन राजस्थान में इस समय बीजेपी डरी हुई दिखाई दे रही है। बीजेपी को ये डर कांग्रेस से लग रहा है और इस डर को पीएम मोदी और भी बढ़ा रहे हैं। दरअसल जब पीएम मोदी 2 अक्टूबर को चित्तौड़गढ़ में रैली करने के लिए पहुंचे तो गहलोत ने पहले से ही मैदान सेट कर दिया था। गहलोत ने पीएम मोदी से सीधा सवाल कर दिया कि प्रधानमंत्री ये गारंटी दें कि अगर उनकी पार्टी की सरकार आएगी तो हमारा कोई भी योजना बंद नहीं होगा। अभी गारंटी दीजिए कि ओपीएस रहेगा, हमने 25 लाख का बीमा किया वो रहेगा, हमने कानून बनाए वो रहेंगे। मोदी इसकी गारंटी दे तब उन्हें राजस्थान आकर कैंपेन करने का अधिकार होगा। वैसे इस बात की उम्मीद कम थी कि गहलोत ने जो जाल फैलाया है उसमें पीएम मोदी आसानी से फंस जाएंगे, लेकिन गहलोत को अपने जादू पर जरूर भरोसा था और पीएम ने चित्तौड़गढ़ में कहा कि राजस्थान की जनता से कहा कि मैं विश्वास दिलाता हूं कि किसी भी योजना को बंद नहीं करेंगे और पीएम मोदी के इस बयान को पूरी कांग्रेस ने लपक लिया। गहलोत ने कहा कि हम 4 साल से आपको चिट्ठी लिख रहे हैं, उस पर कुछ नहीं बोले। हमने अपनी योजना चालू रखने की गारंटी मांगी थी, लेकिन पीएम सिर्फ गोलमोल जवाब दे गए कि हमारी योजनाओं को चालू रहेंगे, लेकिन आपके ऊपर कौन विश्वास कर सकता है कि आप जो कह रहे हो वो लागू होगा। हमारी योजनाओं को आप अच्छा मान रहे हैं, उसे जारी रखने की बात भी कर रहे हैं, तो पहले इन योजनाओं को केंद्र में लागू करो, तब हम मानेंगे कि वास्तव में आपने किस रूप में बात कही है। आपने ये नहीं कहा है कि मैं ओपीएस को लागू करूंगा, आपने ये नहीं कहा है कि मैं यहाँ की सरकार को 25 लाख का बीमा दे रही है उसे लागू रखूंगा। आपने ये नहीं कहा है कि राजस्थान में जो हजार रुपए पेंशन दे रहे हैं उसे लागू रखा जाएगा। साफ है कि गहलोत ने जो जाल बिछाया था उसमें पीएम मोदी खुद फंस चुके हैं। राजस्थान मॉडल के सहारे कांग्रेस को मिली थी कर्नाटक में जीत, नहीं चला था मोदी मॉडल। बड़े राज्यों में पीएम को जहां नहीं बनाया चेहरा वहां बीजेपी को मिली है हार। कर्नाटक में बीजेपी की हार को पीएम मोदी ने राज्य के नेताओं पर डाल झाड़ा था पल्ला। राजस्थान में बीजेपी की हार पर ऐसा नहीं कर पाए पीएम, कांग्रेस ने इसके कर लिए हैं पूरे इंतजाम। चुनाव राज्य का, इसके लिए कांग्रेस गहलोत सरकार की योजनाओं पर चुनाव लड़ रही है। भले ही अशोक गहलोत को सीएम उम्मीदवार घोषित नहीं किया हो, लेकिन चुनाव प्रचार में हर जगह गहलोत सरकार की उपलब्धियों को ही गिनाया जा रहा है। कांग्रेस पीएम मोदी को निशाने पर लिए हुए है तो पीएम भी अपनी सरकार की काम को बता रही हैं। वो पांच साल पुरानी वसुंधरा सरकार के काम नहीं बता रही हैं, जिससे कांग्रेस को ही फायदा मिलता दिख रहा है। साफ है कि पीएम के पास पहले की वसुंधरा सरकार के काम भी गिनाने को नहीं है।
कांग्रेस भी पिछले एक साल से देश भर में राजस्थान मॉडल का प्रचार कर रही है। कर्नाटक चुनाव में भी राजस्थान मॉडल की बात कही गई थी। इसे गुजरात मॉडल और मोदी मॉडल से बेहतर बताया गया। कर्नाटक में राजस्थान मॉडल काम कर गया। ऐसे में इसकी राजस्थान में भी काम करने की पूरी संभावना दिखाई दे रही है और शायद इसलिए राज्य में बीजेपी के नेता पीएम के चेहरे पर चुनाव लड़ने की बात भी कर रहे हैं। तो पीएम मोदी अब कमल को चेहरा बताने में लगे हैं, जिससे हार मिले तो एक बार फिर स्थानीय संगठनों को इसके लिए जिम्मेदार बता दिया जाए। लेकिन इस बार कांग्रेस ने जोरदार घेराबंदी कर दी है और राजस्थान में अगर बीजेपी हारती है तो इसे सीधे पीएम मोदी की हार से जोड़ने की तैयारी है, जिसका असर लोकसभा चुनावों पर भी पड़ सकता है और बीजेपी को इसी बात का डर भी लग रहा है। साफ है कि राजस्थान फिसलता है तो दिल्ली भी फिसल सकती है, इसलिए हम कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी इस बार गहलोत सरकार के चक्रव्यूह में बुरी तरह से फंस गए हैं। राज्य के चुनाव में खुद को फेस बनाना राजस्थान में अब उन्हें बहुत भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।